मैन प्लाट ब्लाक अंतरगत उडुम केला पंचायत के ग्रामिन आज भी धोड़ी के पानी पिये बर मजबूर है एकरले पियेची भी भाग लग कोई मतलब नहीं है उहें सीतापूर ब्लाक के कई नल जल योजना पूरी तरह ले ठप है हेंड पंप खराब लोगन परिसान है जीला भर मा लगतार जल संकट बाढ़त जावा थे नदिया नाला कुवा तलाब सुकत नजर आवा थे गाउ मा लाखो रुपया खर्च करके नल जल योजना पियेची विभाग द्वारा तैयार करे गए रहीज लेकिन सब्बो नल जल योजना बंद पड़े है यहां तक के गाउ के हेंड पंप मन तको खराब हावा है लोगन पानी बर 5 किलो मीटर दुरिहा ले पिये बर पानी लाए बर मजबूर है गर्मी के मौसम होई के कारण पियेची विभाग ला सर्वे करा के गाउग गाउमा लोगन ला जंग संकट ले निप्टे के इंतजाम करना रहीज लेकिन पियेची विभाग के SDO SS पैकरा द्वारा ए और कोई कदम ने उठाय गईज जे कर ले जल संकट के इस्थिती भायानक हुआ जा थे आज भी लोगन जल के समस्यल अले के भारी परिसान है लोगन द्वारा हेंड पंप सुधरवाय बर सुचना दे जावा थे लेकिन पियेची विभाग के कर्मचारी हैंड पंप सुधारे बर कोनों भी नियावा थे खोता था लेकिन अभी बंध है एक साल से एक साल से बंध है लगड़क एक साल से तो अप लोगगं को पानी साप्लाई हूता है पानी तंकी से तरे तो दो साल करीब से बंध है तो यह आते हैं तो चार दून दिनी ऊ एक मेहीन था बहना चाहिए चालू करते हैं इसके बाद अर बंध हो empezar यहां की स्थिती पानी के लिए लोग दर-दर भटक रहे हैं मैं देखा वो तसील के पास एकेंटमम बना वह भी तो खड़ा पड़ा हुआ है ओहां भी पानी में नितल रहा है और यहां यह एक यह ग्राम पंचाइट रहे के रहा से जनगधारी को सब्सक्राइब सितापूर विकास खंड में 12 नल जल योजना सिक्रित थे अभी नए में दो नल जल योजना सिक्रित थे मैं पार विकास खंड की बात करें तो मैं पार विकास खंड में पांच नल जल पहले सिक्रित थे अभी दो नल जल योजना और नए सिक्रित थे कि यहां पिनल जली उजना पूरी तरह से ठफ़े सर इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे इसका सुधार किया गया नया बदला गया अभी फिर मोडर खराम है इसलिए जो तस वाज़े बंदा उसके सुधार किया गया